सबसे पहले आपको अपने मुबाइल फोन में YT Studio अप्लिकेशन को आपको ओपन कर लेना है अगर आपने ये अप्लिकेशन डाउलोड नहीं कि आपको प्लेशोर मिल जाएगे बिल्कुल फ्री है आपको डाउलोड कर लेना है उसके बाद आपको अपने यूटूब अकाउंट से यहाँ पर लोग डिन आपको हो जाना है जिस पकार मैं यहाँ पर अपने यूटूब अकाउंट से लोग डिन हूँ उसके बाद आपको थ्री लाइन या फिर थ्री एरो पर आपको कलिक करना है क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक option मिलेगा वीडियो का आपको यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सबी वीडियो open हो जाएंगी जो अब तक आपने यूटूब चैनल पर upload की हुई है उसके बाद अगर आप किसी भी अपनी वीडियो पर थम्लेल चैंज करना चाहते हैं तो आप उस पर क्लिक करिए क्लिक करने बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर एक option मिलेगा पैंसल वाला आइकन का आपको यहाँ पर क्लिक करने बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा पैंसल वाला आइकन का दुबारा से आपको यहाँ पर क्लिक करने उसके बाद आप देख रहे हैं कि कस्टम थम्मेल यानि कि आप यहां पर चेंज भी कर सकते हैं उसके बाद दोसों यहां पर आपको यूटूब की तरफ से आपकी वीडियो के इसाब से आपके थम्मेल चूज कर लिए गए अगर आप यह रखना चाहते हो इनमें से कोई साब रख सकते हो अलगल टाइप के ह होते हैं उसके बाद अगर आपने खुद से अपना थम्मेल बनाया है यूटूब के वीडियो के लिए तो आप यहां पर क्लिक करें क्लिक करने बाद आप अपने मने फाइल मनेजर में आ जाओगे उसके बाद जो भी आपको उच्छा लगए जो भी आप थम्मेल बनाया उसके बाद उसके यहां पर यह लग जाएगा सिंपली उसके बाद आपको लग जाएगा उसके बाद सिंपली आपको यहां पर सेव वाले उप्सन पागो क्लिक करना है जैसे आप सेव वाले क्लिक करोगे तो यह प्रोपरली आपकी वीडियो पर प्रमेंटल लग जाएगा उसके बाद उसके आपने लिखा आ चुका है एडिट सेव तो यानि कि आपका ये सेव हो जग उसके बाद आपको सिंपली बैक कर लेना है सिंपली आप बैक आजाओगे आप देख रहे हैं कि आपकी वीडियो पर आप ये थम्मेल लग चुका है दोस्तों उमीद करता हूँ जितनी पी इंफर्मेशन मैंने आपको इस वीडियो में दी है आपको जरूर पसंद आयोगी अगर आपको कोई कोशन है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बुक्स में हमें कमेंट कर देना हम आपकी help करेंगे